दोस्तों, ये फ्लिपकार्ट के ऊपर जो Lowest Price Lock का कूपन आ रहा है, Lowest Price Lock का ये जो पास आ रहा है, ये कंप्लीटली एक फ्रॉड है। लास्ट ईयर इसके चक्कर में मेरा भी दो हज़ार रुपया बर्बाद हो गया था। तो आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं क्यों ये जो लॉक पास है वो कंप्लीटली एक तरह का फ्लिपकार्ट का SCAM है और क्यों आपको इसके चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। मैं टोटल आप लोगों को पांच रीजन बताऊंगा जिसके कारण Lowest Price Lock pass को आपको नहीं लेना चाहिए। और फाइनली वीडियो के एंड में मैं ये भी बताऊंगा किन लोगों के लिए जो Lowest Price Lock है वो एक बहुत ही अच्छा बेनिफिट हो सकता है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जिन लोगों को नहीं पता ये फ्लिपकार्ट के ऊपर Lowest Price Lock है क्या, ये लास्ट ईयर से ही हमें देखने को मिल रहा है और लास्ट ईयर ही बहुत हड़बड़ी में मैंने भी ये लॉक पास को खरीद लिया था। तो लॉक पास बेसिकली ये है कि अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट खरीदना है तो उस प्रोडक्ट के लिए आपको एक पास खरीदना पड़ेगा। फोन के लिए यहाँ पे टू थाउजेंड रुपीज है, बहुत सारे प्रोडक्ट के लिए यहाँ पे ट्रिपल नाइन है, बहुत सारे प्रोडक्ट के लिए यहाँ पे फोर नाइन्टी नाइन रुपीज है। तो डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट के लिए यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट आपको टोकन अमाउंट जो है पहले ही यहाँ पे पे करना पड़ेगा और बाद में जब ये सेल स्टार्ट हो जाएगा तो तब आपके लिए ये प्रोडक्ट जो है वो रिजर्व रहेगा, आउट ऑफ स्टॉक नहीं होगा, सर्वर डाउन नहीं होगा, आप आराम से उस प्रोडक्ट को खरीद पाओगे। तो अगर ये उतना ही अच्छा है तो इसमें प्रॉब्लम क्या है? इसमें प्रॉब्लम है, बहुत बड़ा बड़ा प्रॉब्लम है जिसके कारण इसके चक्कर में आपको नहीं पड़ना चाहिए। तो सबसे पहला रीजन ये है जिसके कारण आपको ये फ्लिपकार्ट का जो Lowest Price Lock pass है नहीं खरीदना चाहिए। आप जिस भी प्रोडक्ट के लिए यहाँ पे लॉक पास खरीद रहे हो उस प्रोडक्ट का कलर को आप बाद में नहीं चेंज कर सकते हो, बाद में साइज को चेंज नहीं कर सकते हो। इनफैक्ट अगर आपको डिलीवरी एड्रेस चेंज करना है तो वो भी आप नहीं खरीद सकते हो। तो अगर मान लो इनिशियली आपको कुछ एक कलर पसंद आ गया और बाद में अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे वो कलर नहीं लेना है, दूसरा कोई कलर लेना है, तब आप उसको चेंज नहीं कर सकते हो। दो नंबर कारण इसका ये भी है कि आप किसी भी और प्रोडक्ट के साथ इसको स्वाइप नहीं कर सकते हो। जैसे कि iPhone 14 के लिए आपने कूपन पास ले लिया और बाद में अगर आपको लगता है कि मुझे iPhone 14 नहीं लेना चाहिए, मुझे iPhone 15 लेना चाहिए, जबकि दोनों का यहाँ पे जो कूपन अमाउंट है या तो टोकन मनी है वो दो हज़ार रुपया ही है, लेकिन आप स्वाइप अप नहीं कर सकते हो। आपने iPhone 14 के लिए अगर टोकन अमाउंट खरीद रहे हो तो आपको iPhone 14 ही लेना पड़ेगा, आप और किसी भी प्रोडक्ट के साथ उसको स्वाइप नहीं कर सकते हो। तो बाद में अगर आपका डिसीजन बदल जाए तो उस केस में आपको बड़ा दिक्कत हो सकता है। थर्ड नंबर कारण ये भी है कि आपको ये टोकन पास नहीं खरीदना चाहिए। ये केवल 24 घंटा के लिए वैलिड होता है। तो जो लोग सारे यहाँ पे हो सकता है किसी का क्रेडिट कार्ड लेके ऑर्डर करेगा, अपने क्रेडिट कार्ड में पैसा जमा करके ऑर्डर करेगा या तो सीओडी भी करेगा। तो यहाँ पे बड़ा दिक्कत इस बात पे भी हो सकता है कि अगर उतने लिमिटेड टाइम पे आपने पैसा जुगाड़ नहीं लगा पाया तो आप बाद में इसको कर ही नहीं पाओगे। इनफैक्ट फ्लिपकार्ट तो ये कह रहा है कि ये आपका 48 आवर के लिए वैलिड होता है, लेकिन 48 आवर के लिए वैलिड नहीं होता है। जो सारे लोग यहाँ पे प्लस मेंबर है उनके लिए 48 आवर चलेगा। प्लस मेंबर का सेल एक दिन पहले ही स्टार्ट होता है और जब यहाँ पे सेल का पहला दिन होगा उस दिन जो नॉन प्लस मेंबर वाला होगा वो भी ऑर्डर कर पाएगा। तो एक्चुअल में अगर देखा जाए तो प्लस मेंबर के लिए ये 48 आवर के लिए लागू होता है, लेकिन जो सारे लोग नॉन प्लस मेंबर है उन लोगों के लिए केवल 24 घंटे के लिए ये वैलिड होता है। तो अगर आप 24 घंटे के अंदर नहीं ऑर्डर कर पाते हो किसी भी कारणवश, तो बाद में ये पैसा आपका कंप्लीटली लॉस चला जाएगा। चार नंबर जो सबसे बड़ा रीजन है जिसके कारण आपको ये टोकन अमाउंट नहीं लेना चाहिए, फॉर एग्जाम्पल अगर आपको किसी भी फोन को एक्सचेंज करना है किसी भी फोन के लिए, तो आप एक्सचेंज भी नहीं कर सकते हो। तो बहुत सारे लोगों का ऐसा भी हो सकता है कि आपको बाद में रियलाइज हो कि आपको ओल्ड फोन को एक्सचेंज करना है, तो ये जो टोकन अमाउंट है इसके साथ आप किसी भी तरह का कोई एक्सचेंज में काम नहीं लगा सकते हो। तो अगर आपका पुराना फोन को यहाँ पे बेचना है जिसके कारण हो सकता है आपको प्राइस थोड़ा और कम देखने को मिले, तो आप ये चीज नहीं कर सकते हो। बहुत बार हमें यहाँ पे एक्सचेंज में एक्स्ट्रा बोनस भी देखने को मिलता है। तो हो सकता है अभी आपको लग रहा है कि आपको ये फोन एक्सचेंज नहीं करना है, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि सेल के टाइम पे आपको इसमें कुछ एक्स्ट्रा बोनस भी देखने को मिल सकता है। तो अगर मान लो कि इसमें तीन हजार रुपए एक्स्ट्रा बोनस देखने को मिल गया, तब भी आप इस प्रोडक्ट को एक्सचेंज में नहीं लगा सकते हो उस फोन के साथ। और अगर आप एक्सचेंज कर दोगे तो उस केस में भी आपका जो टोकन मनी है वो कंप्लीटली वेनिश हो जाएगा। पांच नंबर कारण सबसे इंपॉर्टेंट रीजन है जिसके कारण यहाँ पे मेरा लास्ट ईयर का जो है वो दो हजार रुपया बर्बाद हो गया था। आपको इनिशियली तो बिल्कुल भी नहीं पता है कि कौन सा फोन में कैसा डील आने वाला है, कौन सा वॉच में कैसा डील आने वाला है, तो आपको पहले बिल्कुल भी आइडिया ही नहीं है और उससे पहले ही आपको यहाँ पे टोकन अमाउंट लेना पड़ेगा। तो समहाउ ये कुछ हद तक लॉटरी की तरह है कि आपको पता ही नहीं है कि आखिर फ्लिपकार्ट इसके ऊपर कितना प्राइस डिस्काउंट देगा, और उस केस में अगर आप वो प्रोडक्ट के लिए टोकन अमाउंट खरीद लेते हो तो बाद में अगर उसमें अच्छा सेल देखने को नहीं मिला तब भी आपको उस प्रोडक्ट को लेना पड़ेगा, तो उस केस में आपका लॉस हो जाएगा। तो लास्ट ईयर मैंने भी यहाँ पे टेंथ जनरेशन के लिए पैसा पे किया था दो हजार रुपया, और टेंथ जनरेशन का उतना अच्छा प्राइस नहीं देखने को मिला। फाइनली मैंने Amazon great Indian festival sale में देखा, जहां पे मुझे आईपैड फिफ्थ जनरेशन जो कि एम वन वाला प्रोसेसर है इसमें अच्छा डील देखने को मिल गया। मैंने वो दो हजार रुपया जाने दिया और अल्टीमेटली मैंने अमेजन से ये वाला जो आईपैड फिफ्थ जनरेशन है इसको खरीद लिया। तो हो सकता है कि आपको बाद में अगर दूसरे किसी प्रोडक्ट में अच्छा डील देखने को मिल गया तो आप उस प्रोडक्ट को नहीं खरीद पाओगे, क्योंकि अल्टीमेटली आप उस प्रोडक्ट के लिए बेट लगा चुके हो। और ऐसा भी पॉसिबल है फ्लिपकार्ट अगर नोटिस कर लिया किसी भी प्रोडक्ट में बहुत सारा डिमांड आ चुका है, टोकन अमाउंट रिजर्व हो चुका है, तो उस केस में हो सकता है उस प्रोडक्ट का उतना अच्छा डिस्काउंट देखने को ही ना मिले। जैसे कि लास्ट ईयर भी बहुत सारे प्रोडक्ट के साथ ऐसा हुआ था, उसका भी बहुत सारे लोगों ने टोकन अमाउंट खरीद लिया था और अल्टीमेटली वो सारे प्रोडक्ट में एक से दो हजार रुपया ही डिस्काउंट देखने को मिला था, बीबीडी जैसा कुछ डिस्काउंट देखने को नहीं मिला था। तो जब आपको एक्चुअल में प्रोडक्ट का प्राइस नहीं पता है तो आप लॉटरी लगा रहे हो दो हजार रुपए का, अगर वो प्रोडक्ट सस्ते में मिल गया तो आप खरीद लोगे, और अगर वो प्रोडक्ट सस्ते में नहीं भी मिलता है तब भी आपको खरीदना पड़ेगा। अगर आप नहीं खरीदोगे तो आपका दो हजार रुपया कंप्लीटली बर्बाद हो जाएगा। और एक्चुअल में अगर फ्लिपकार्ट चाहता कि आपको लोएस्ट प्राइस पे प्रोडक्ट दे तो फ्लिपकार्ट इस तरह का गेम नहीं खेलता। जो भी प्रोडक्ट है कम से कम उस प्रोडक्ट का प्राइस एक दिन के लिए फिक्स रखता, ना कि दो मिनट के बाद पंद्रह सेकंड के बाद उसका प्राइस बढ़ जाता। इनफैक्ट bbd sales में जितने भी प्रोडक्ट के ऊपर अच्छा खासा सेल देखने को आपको मिलेगा, वो सारे प्रोडक्ट का प्राइस तुरंत तुरंत बढ़ जाएगा। दो मिनट के बाद, तीन मिनट के बाद, एक घंटे के बाद प्राइस ऑटोमेटिकली वो बढ़ता ही जाएगा और हमेशा ही आउट ऑफ स्टॉक देखने को मिलेगा। लास्ट ईयर भी एक रिपोर्ट में देखा गया था ये जो लॉक पास है 50% जो लोगों ने है वो बाद में अपना डिसीजन बदल दिया था। तो ये जो फ्लिपकार्ट का Lowest Price Lock pass है ये कंप्लीटली एक तरह का फ्रॉड ही है, लेकिन फिर भी कुछ लोगों के लिए काफी ज्यादा बेनिफिट हो सकता है। अगर आप पहले से ये डिसीजन बनाने में रेडी हो कि आपको कौन सा प्रोडक्ट खरीदना है, कितने जीबी का खरीदना है, कौन सा कलर खरीदना है, कौन सा साइज का खरीदना है, पहले से अगर आप कॉन्फिडेंट हो कि आपको वही प्रोडक्ट लेना है, चाहे उसके ऊपर सेल आए या ना आए, चाहे उसमें 5000 डिस्काउंट मिले, चाहे उसमें 10000 डिस्काउंट मिले, कुछ भी हो जाए, आपको वही प्रोडक्ट लेना है, तो उस केस में आपके लिए ये जो लोएस्ट प्राइस पास है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। लेकिन हम में से ज्यादातर लोग जो है वो बाद में डिसीजन बदल भी सकता है, क्योंकि अल्टीमेटली सारा जो गेम है वो प्राइस का गेम है। अगर मुझे किसी प्रोडक्ट में अच्छा प्राइस मिल गया तो मैं डेफिनेटली उसी प्रोडक्ट को खरीदूंगा, ना कि जिसमें ज्यादा प्राइस है। सो, ये था कंप्लीट वीडियो। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया है। बाकी आप लोग कमेंट करके बताना क्या आपने ऑलरेडी फ्लिपकार्ट का लॉक पास खरीद लिया है और कौन सा प्रोडक्ट के लिए खरीदा है। और ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि ये काफी एक इंपॉर्टेंट वीडियो है। बाकी अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and thanks for watching.